तो hey guys, welcome back to my channel. और आज हम वापस आए हैं एक नए Challenge के साथ। भाई मैंने बहुत सारे youtube videos देख लिए, सबने Challenge किया हुआ है, पर सिर्फ चौबीस घंटे के लिए। आज हम ये Challenge करने वाले हैं सीधे के सीधे डबल से भी ज्यादा, पचास घंटे के लिए। पचास घंटे के लिए सिर्फ हम frozen food, ready to eat food, instant food, सिर्फ यही खाएंगे। इसके अलावा कुछ नहीं खाऊंगा पचास घंटे के लिए, सिर्फ ये खाएंगे। ये सारा खाना मैं लेके आया हुआ हूँ Challenge के लिए। और भाई टाइम दिखा देता हूँ मैं आप लोगों को। अभी टाइम हो रहा है एक बज के चालीस मिनट, मंडे चौदह मार्च। टाइम देख लिया आप सब लोगों ने। पचास घंटे तक कुछ भी नहीं खाऊंगा इन चीजों के अलावा। और टाइमर सेट कर लेते हैं यार सिंपलिसिटी के लिए। तो भाई टाइमर की औकात नहीं भाई, पचास घंटे की, चौबीस घंटे तक का सेट होता है। तो स्टॉप वॉच चला लेते हैं हम। स्टॉप वॉच चला लिया है, पचास घंटे बाद जाके स्टॉप वॉच रुकेगी। टाइम के अकॉर्डिंग भी हम देख लेंगे। तो पचास घंटे के लिए सिर्फ ये खाना है, देखते हैं मजा आता है कि झंड लाइफ होती है।
A few inches later.
तो सबसे पहली मील खा लेते हैं भाई। सबसे पहली मील मैं खाने वाला हूँ haldiram का मिनट खाना, हैदराबादी बिरयानी। तो इसको बना लेते हैं। और इतने से पेट नहीं भरेगा यार, मेरा पेट बहुत ज़्यादा है। तो इसके साथ साथ हम खा लेंगे have you eaten का पेरी पेरी पास्ता। तो देख लेते हैं, मील प्रिपेयर कर लेते हैं, फिर देखते हैं टेस्टी लगता है तो ये खा के रुक जाएंगे, और नहीं लगा तो और खाएंगे यार, पेट थोड़ी खाली छोड़ेंगे। तो अपनी बिरयानी रेडी हो गई भाई, बनके काटेंगे, खोलेंगे, खाएंगे। तो गोदरेज जैसा नहीं लग रहा, काटो गोलो लगाओ टाइप। देखने में तो अच्छी लग रही है यार, खा के देखते हैं।
देखने में अच्छी लग रही है, थोड़ी खाने में भी अच्छी होगी, पता चलेगा देख खाने के बाद। कुछ ऐसी सी तैयार हुई है। स्मेल तो ठीक है,
टेस्ट भी ओके ओके, ऐसा लग रहा है उबले हुए चावल खा रहा हूँ। आप लोगों के लिए ना मैं अपनी लाइफ ज्वाइन कर रहा हूँ, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाना, ऐसे मत चले जाना वीडियो से। तो नेक्स्ट चीज़ जो हम खाने वाले हैं वो है have you eaten का पेरी पेरी पास्ता। चार मिनट के लिए ढकने को बोला था, तो ऑलमोस्ट रेडी हो गया होगा। इसकी
तो ट्राई करके देखते खोल के कैसा बना है। फ्रेगरेंस तो अच्छी है, मसाला वगैरह सब।
ये देखिए क्वांटिटी काफ़ी कम है, मतलब एक इंसान की क्वांटिटी तो होनी चाहिए एक डब्बे में, पर एक इंसान के लायक भी क्वांटिटी नहीं है, और मेरे जैसे के लायक तो बिल्कुल ही नहीं है, मैं बहुत ज़्यादा खाता हूँ।
The next morning.
तो गाइज अभी बज चुके हैं कुछ सुबह के एट फोर्टी थ्री हो गए सुबह के। तो टाइम देख लेते हैं कितना हो गया अपना challenge स्टार्ट हुए सात घंटे और तीन मिनट समथिंग समथिंग हो गए। तो भूख लग रही है यार, सुबह सुबह कुछ खाने का मन है। तो एक तो अपने पास इसकी चॉइस है एम टी आर का पोहा है, एंड एक अपने पास पोहा है दूसरा haldiram's का। तो haldiram's का बना के अपन ट्राई कर लेते हैं। इसकी प्राइस है कुछ साठ रुपये साठ रुपये साठ रुपये तो साठ रुपये इसकी प्राइस है। तो इसको बना लेते हैं, खाते हैं, फिर आपको बताते हैं कैसा है। तो गाइस पोहा तो बन के तैयार हो गया अपना, और साथ में चाय भी बनाई है मैंने। मेरा रूममेट कह रहा था कि Frozen food का challenge है, Ready to eat का challenge है, चाय क्यों पी रहा है, चाय मत पी। मैं यार चाय देखो, चाय तो चाय है, चाय का भी धर्म थोड़ी होता है, तो पी सकते हैं यार, चाय के लिए माफ़ कर देना, ठीक है। चाय तो देखो पिए बिना रहा नहीं जाएगा। तो पोहा तैयार हो गया, पोहा खाते हैं अपना। प्राइस वगैरह मैं आपको बता ही चुका हूँ।
अच्छा है, अच्छा ही है। और ना अभी भी सो के उठा हूँ मैं, ऑफिस नहीं है आज और वर्क फ्रॉम होम है। दो दिन एक्चुअली दो तीन दिन का वर्क फ्रॉम होम रहेगा, क्योंकि जो हमारा मैनेजर है उसकी छुट्टी है, उसने छुट्टी ले रखी है। भगवान करे मेरा मैनेजर ये ना देखे video. और तो दो तीन दिन का वर्क फ्रॉम होम है, इसलिए मैंने सोचा कि चौबीस घंटे है ना पचास घंटे कर लेते हैं, चलो क्योंकि कर सकते हैं। अगर ऑफिस रहे ना फिर नहीं हो पाता, फिर क्या ना यार सब लोग अपना ऑफिस में लंच आवर्स में कि अपने अपने घर से खाना लेके आते हैं, घर का खाना देख के ना कंट्रोल नहीं होता यार सच में। अगर तुम लोग बैचलर्स हो, घर से दूर रहते हो, तो तुम कनेक्ट कर पाओगे ये बात। घर का खाना देख के नहीं कंट्रोल होता, मतलब मन करता है बस टूट पड़ो।
अब ये फिनिश कर लेता हूँ मैं। लंच में प्रॉपर खाएंगे यार, मैं सोच रहा हूँ छोले खाएंगे, नान खाएंगे और मीठे में गाजर का हलवा भी है तो वो भी खाएंगे। तो मैं आप लोगों से मिलता हूँ लंच में।
Two thousand years later.
तो भाई वीडियो के स्टार्टिंग में थोड़ी एनर्जी कम थी, पर अब एनर्जी बिल्कुल ठीक हो गई। तबीयत खराब थी, तबीयत भी ठीक हो गई है। तो भाई भूख लग रही है जोर की। तो छोले है ये एस आर टी सी के सीताराम देवांचन छोले। इस पैकेट का प्राइस है वन हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज़। तो इसको बना लेते हैं। इसके साथ हम खाएंगे चीज़ नान। इस पैकेट की प्राइस है वन थर्टी फाइव रुपीज़। और मीठा तो होना ही चाहिए भाई खाने के साथ। तो मीठे में है गाजर का हलवा have you love की तरफ से, और इसकी प्राइस है one twenty five rupees. Quantity तो देखो डब्बा खोलने के बाद ही पता चलेगी। तो फटाफट से इसको बना लेते हैं। तो गर्मा गर्म छोले और चीज़ नान बन के रेडी हो गए हैं, साथ में गाजर का हलवा भी अपना रेडी हो गया है। तो टेस्ट कर लेते हैं कि कैसा लग रहा है। फ्रेग्रेंस तो अच्छी आ रही है,
ये तोड़ ली बाइट, थोड़े से छोले,
सच्ची बोलूँगा सच में बहुत अच्छे हैं। मैंने इतने एक्सपेक्ट नहीं किए थे इतने टेस्टी हो जाएंगे, पर सच में बहुत अच्छे हैं। नान और छोले का कॉम्बिनेशन मतलब मज़ा आ गया भाई, मज़ा आ गया।
तो हलवे को कर लेते हैं टेस्ट। ऐसा कुछ बन के आया है, देख लो आप लोग भी। देखने में तो ठीक लग रहा है, खा के देखते हैं। गाजर के हलवे वाला टेस्ट तो है, पर वो माँ के हाथ वाला टेस्ट नहीं है। ऐसा पता चल रहा है कि मतलब हाँ पैक्ड फूड है, उतना खास नहीं लगा मुझे गाजर का हलवा। मैं इसको फटाफट फिनिश कर लेता हूँ, आपसे मिलते हैं नेक्स्ट मील में।
Two thousand years later.
तो गोलगप्पे खाने के साथ वो पत्तल भी चाट रही है, ओम फो धर्राटे काट रही है। तो भाई भूख लगी है बहुत गंदी, कुछ खा लेते हैं। तो अब हम खाने वाले हैं haldiram के गोलगप्पे। तो जल्दी से प्रिपेयर कर लेते हैं और मिलते हैं आपको खाते हुए। भूख लग गई। तो अब हम खाने वाले हैं haldiram की पानी पूरी। तो टेंशन ना लो, उसमें नहीं था, ये रखा बना हुआ सारा बन चुका है। तो फटाफट ट्राई कर लेते हैं।
इसको सबसे बड़ा वाला ट्राई करूँगा सबसे पहले मैं, तो जल्दी से कर लेते हैं इसको। इसमें थोड़ी सी चटनी और मजा आ गया।
मैं बता रहा हूँ जल्दी से video बंद कर देते हो वरना मेरे दोनों रूममेट्स मेरे को बहुत मारेंगे, तब से गुस्से में देख रहे हैं। तो हम ये खा लेते हैं, फिर आपसे मिलते हैं नेक्स्ट मील में।
The next morning.
तो भाई काम कर रहा था मैं ऑफिस का, काम करते करते ना कुछ पीने का मन हो गया, तो मैं ये लेके आया था पिंक कलर की फैंटा, लीची फ्लेवर है ये। नॉर्मल फैंटा मेरे को उतनी पसंद नहीं है, पर नई थी, दिखने में अच्छी लग रही थी, मैं सोचा video में अच्छी लगेगी तो ले लेते हैं, तो ट्राई कर लेता हूँ इसको एक बार। अच्छी है यार, ऐसा लग रहा है लीची जूस है नेचुरल, उसमें बहुत सारी ऐसी गैस वो कार्बोनेट की हुई है। बढ़िया बढ़िया बढ़िया, कभी आपको दिखे तो ट्राई जरूर करना।
Two thousand years later.
यार video start किया था तब तो लग रहा था कि बहुत मज़ा आएगा यार खाने वगैरह में भी, अब तो मन नहीं कर रहा यार सच बताऊँ खाने का। मैं ऑफिस का काम वगैरह करके बैठा हुआ था, तारक मेहता देख रहा था टीवी पे, वही इंडियन रूटीन अपना यूजुअल। बहुत भूख लग रही है, Challenge ख़त्म होने में कम से कम नौ से दस घंटे बाकी हैं, और खा खा के ना मन भर गया यार, वही खा खा के ऑलमोस्ट अब तो हर चीज़ में सेम टेस्ट आ रहा है, कुछ भी खाओ। पचास घंटे का उड़ता तीर गलत ले लिया ऐसा लग रहा है मुझे, समझ नहीं आ रहा क्या करूँ। और रखे तो रखा तो काफ़ी कुछ है, पर सब मन नहीं कर रहा है कुछ खाने का, पर खाना तो पड़ेगा यार, पेट से आवाज़ आ रही है गुड़ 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 करके। तो सोच रहा हूँ कि लाइट, हाँ यहाँ से ठीक है, तो सोच रहा हूँ कुछ बनाता हूँ अभी, खाता हूँ और आपको दिखाता हूँ क्या खाऊंगा। सोच रहा हूँ अभी पालक पनीर और परांठे हैं, फ्रोजन परांठे और पालक पनीर है, तो मैं बनाता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। तो भाई बहुत भूख लग रही है यार, तो अब हम बनाने वाले हैं पालक पनीर और आलू के परांठे। तो मिलते हैं आपसे, फटाफट इन्हें बना लेते हैं और मिलते हैं आपसे इन्हें टेस्ट करते टाइम। तो गाइस मील बन के रेडी हो चुकी है, आप लोग भी एक लुक ले लीजिए। कुछ ऐसी सी बनी है यार, देखने में तो उतनी अच्छी नहीं लग रही मेरे को भी, पर अभी चार पाँच घंटे इसके अलावा कुछ खा नहीं सकता ना मैं आप लोगों की वजह से, तो ट्राई कर लेते हैं।
अच्छा है, ज़्यादा बोलूँगा तो कंपनी वाले पीछे पड़ जाएंगे। बहुत अच्छा है, समझ रहे हो ना, बहुत अच्छा है।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना?
तो भाई Challenge ख़त्म हो गया, मेरे को पता ही नहीं चला कि fifty hours हो चुके थे। तो टोटल टाइम जो है वो fifty two hours fifty six minutes हो गया है। तो जो Challenge था उससे तीन घंटे तो ज़्यादा ही हो गया। मैं आपको टाइम वगैरह दिखा देता हूँ, सिक्स थर्टी सिक्स हो गया है टाइम, और तारीख भी आप देख सकते हो सोलह मार्च है, वेडनेसडे। तो आप उस हिसाब से भी देख सकते हो पचास घंटे से ऊपर हो गए हैं। सिर्फ Frozen food खाया, Instant food खाया, Ready to eat food खाया, हालत तो ख़राब हो गई भाई, अजीब अजीब सा फील होने लगा है काफ़ी ज़्यादा। मतलब लगा एक दो बार खाओ दिन का या हफ्ते का तो ओके है, अब कंटिन्यूसली नहीं खा सकते, बहुत अजीब हो जाता है यार, मन अजीब सा होने लग जाता है, लाइफ झंड सी लगने लग जाती है कि यार बस Challenge ख़त्म हो और नॉर्मल खाना मिले। तो thank you so much भाई, अगर यहाँ तक देखिए तो ऑब्वियसली video अच्छी लगी है, लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, आपका एक बटन दबाना और मेरा चैनल ग्रो कर जाना यार। Thank you so much for watching this video and मिलते हैं नेक्स्ट अमेजिंग video में।